और बड़ी कबर है लग्णाओं से योगी केबिनेट की बैठक चल रही है कई एहम प्रस्ताओं पर मुहर लग सकते हैं जानकारिये की 25 जाना प्रस्ताओं पर मन्जूरी मिलने की संभावना है गन्ना एवं चीनी उद्योग वभाग के प्रस्ताओं शामिल है गन्ने के राज परामर्शी मूले को घोशित किया जा सकता है नई शीरा नीति का भी अलान हो सकता है नीजी, मसमी, पार्ग नीति समेथ कई प्रस्ताओं को मन्जूरी आज दी जा सकती है गन्ना एवं चीनी उद्योग वभाग के प्रस्ताओं शामिल है जिनमें गन्ना और उद्योग से जुड़े कई एहम प्रस्ताओं शामिल है चीनी उद्योग वभाग के प्रस्ताओं भी है समाधत आलोग पांडियमार साथ लगनों से लाइब करने चालोग क्या एहम प्रस्ताओ जिनको आज मनजूर किया जा सकता है कैबिने बेटक में देखे जैसा कि बताया जा रहा है कि 25 ऐसे एहम प्रस्ताओ हैं जो इस कैबिनेट में रखे जाएंगे और वो सभी प्रस्ताओ इसलिए भी महत्त पोड है कि ग्लोबल इन्वेस्टर समपिट को लेकर के वो किमंज्टर योग्या अधितराथ इस बारे में बहुत कम्बीर है कि किसी भी तरीके से किसी भी सेक्टर में अगर sectorial industry की बात की जाए तो उन सब को लेकर के कोई भी दिक्कत ना आए इस बात के लिए वो cabinet बुला रहे हैं और cabinet पास कराते हैं उस प्रस्ताओं को तो सबसे महत्पूर यही है कि Global Investor Summit को लेकर के जितनी भी अब तक की पिछले कुछ दिनों में cabinet बैठक हुई है उनके sectorial growth को लेकर करके अगर बात करें और अगर हम बात करें अलग-अलग प्रस्ताओं पे तो यूपी के अलग-अलग मुद्धों को लेकर के ये बैठक महत्पूर है खास दोर पे अगर हम गन्ना की बात करते हैं शुगर केन और उसके इंडस्ट्री को बात करते हैं स्रीरा नीती की बात करते हैं इन सब को लेकर के एहम प्रस्ताव हैं जो की पास होंगे और अपने आप में ना सिर्फ गन्ना इंडस्ट्री के लिए सुगर केन इंडस्ट्री के लिए बलकि गन्ना किसानों के लिए भी महत्पूर्ण है एहम है और साथ में केन सरकार का बजट जो आएगा उसका भी कही न गई एक feedback मंत्रियों के माध्यम से अपने जिले, जन्पद और मंडल क्योंकि अभी हाले में मंडलवार जो बैठके खत्म होई है उसमें काफी feedback मुख्यमंत्री को मिला है उन सब को लेकर के cabinet के बाद मंत्रणा भी होनी है आपस में बाचीत भी होनी है उन सब के feedback भी लेने है और कहां किस तरह से काम किया जाना है मंत्रियों के इस बाद के instruction भी होंगे तो cabinet बैठक के साथ एक समीशा बैठक भी मुख्यमंत्री ने अपने मंडल के साथियों के साथ रखा है बड़ी और एहम खबर है लगता हूं से बीजेपी पर अकिलेश यादों ने बड़ा आरुप लगाया घुंडे बेजने का आरुप बीजेपी पर अकिलेश यादों ने लगाया है यह तस्विर आप देखे हैं पुलिस यहाँ लोगों को संबालने की कोशिश कर रही है राम चरित मानस पर स्वामी प्रसाद मौर के विवादत बयान के बाद से ही हिंदू संगचन सादू संथ नाराज है और उसी का असा दिखा गया जब अकिलेश यादों यहाँ पहुँचे तो उनका विलोद किया गया काले जंडे दिखाए गये नारे बादी हुई हालिकि पुलिस ने लोगों को संबाला लेकिन अकिलेश यादों खुद इससे नाराज दिखे खफा दिखे बीजेपी पर निशाना भी सादा और स्वामी प्रसाद मौर के बयान को लेकर डिफेंट करने की कोशिश दिखे थेकेदार कोई नहीं हो सकता वीजेपी धरम के ठेकेदार नहीं हो सकती वीजेपी ने यहां गुंडे भेजे थे और गुंडे ये भेजे थे जिससे में कारकम न जा पाऊ और अभी भी गुंडे पीशे घूम रहे हैं लेकिन हम समाजबादी लोग हैं घबराने वाले नहीं गुंडों से अभी भी घूमरें गुंडें कहीं न कहीं होंगे वो जो काला ज्हंडा लेकर के ब्रोथ कर रहे थे किसी के साथ भी कोई ब्योहार हो सकता है याद रखिए और बड़ी खबर है लकलों से स्वामे प्रिसाद मौर ने विवादित बयान देने के बाद पहली बार मुलाकात की है रास्ट्रिय अधर्ष अकिलेश यादों से हालनकि मानस को लेकर की गए टिपड़ी को लेकर जब सवाल उन से पूछा गया स्वामे प्रिसाद मौर एक चुपी सादे रहे सुनिए के इन मुद्धों पर उन्होंने अपनी बात अखिए संड़े देखे साथ उची तौशन पर वो अपनी बात पूरी तरीके से रखेंगे आपकी बात हुई कि और इस बारे में इस में स्वाभाई ग्रूप से सभी मुद्धों पर बात हुई है और अब हमारी रंगी त्या दूत्रा पहलो इस देश के दलितों पिछणों के आरचण को सुन्शित प्राना उनको वापत दियाना समयदानिक अत्कार की रच्छा चड़ना देगा तो सवामी प्रिसाद मौर ने अपने बयान को लेकर कुछ नहीं कया आगे बढ़ते हैं मुखिमंत्री योग्यारताथ ने राजस्तान के जाल और में सनातन धर्म को राष्ट्री धर्म का जिक्र करते हुए आपर मुखिमंत्री ने ये भी का कि राम मंदर राश्ट मंदर है इस बयान को लेकर अब सियासत भी हो रहे हैं समाज़वारी पार्टी ने सबार उठाया है महिस्ताजू संतों ने इस बयान पर स्वागत किया सियम योगी का बड़ा बयान सनातन धर्म ही भारत का राश्टिय धर्म अयोध्या में बन रहा है राश्ट मंदर तोड़े गए धर्म स्थलों की पुरार स्थापना हो उत्तरपडेश के मुखमंत्री योगी आदितिनाथ राजस्थान के जालाओर आये तो पूरा इलाका उनके स्वागत के लिए उमर पड़ा दूर दूर से लोग सियम योगी को देखने के लिए धीम ताल पहुँचे इस दौरान सियम योगी ने जो कहा उस पर पूरे देश में चर्चा हो रही है सियम योगी ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि सरातन धर्म ही भारत का राष्ट धर्म है हमारा सनातन धर्म भारत का राष्ट धर्म है हम सब अपने ब्यक्तिकत स्वारतों से उपर उड़ करके अपने इस राष्ट धर्म के साथ जुड़ते हैं दुनिया ने राम मंदिर से हिंदुस्तान का संगष देखा दुनिया राम मंदिर पर सुप्रिम कोट के अतिहासिक फैसले की गवाह बनी और अब राम लला अपनी जन भूमी यानी स्थाई गर्भ ग्रिफ पर विधे विधान से विराजमान होने का वक्त भी नस्दीक आता जा रहा है अगले साल यही महिना होगा और तिन होगा मकर संक्रांति के पर्व का जब आयोध्या में भवे राम मंदिर का उधगाटन होगा भीन माल में सीम योगी ने इसी भविता का जिक्र किया और कहा कि अतीत में आकर्मन कारियों ने जिन धर्मस्थलों का अपमान और तोड़ फोड़ किया उनका पीए मोधी की पहल और प्रेणा से पुनरधार हो रहा है उन्होंने संकेत भी दिया कि ये काम अब रुकने वाले नहीं किसी कान खंड में अगर हमारे धर्मस्थलों को अब पवित्र किया गया है उनकी प्रनस्थापना का ये का विहान चले और इस अभिहान का क्रमाज आप देख रहे होंगे अयुद्या में 500 वर्सों के बाद प्रवान मंत्री मोधी जी के प्रियास से भख्वान राम के भव्य मंदिर के निर्मान का कार्याज पुरा होने जा रहा है 2017 में उप्तर पुदेश में सत्ता संभालने के बाद CM योगी ने सनातन धर्म से जूड़ी पहचान को सवार में और गुलामी के पृतिकों को हटाने पर तेसी से काम किया है CM योगी की सरकार में जिन बड़े शेहरों और जगे के नाम पतले गए उनमें इलाहबाद का नाम प्रियाग राज किया गया पैजाबाद का अयोध्या किया गया मुगल सराय रेलवे स्टेशन को पंडित दीन दयाल उपाध्याय जंक्शन का नाम दिया गया जहांसी रेलवे स्टेशन का नाम विरांगना लक्ष्मी बाई रेलवे स्टेशन रखा गया परलिंकन चौरहा लखनों को अशोक सिंधल चौरहा बनाया गया सिकंद्राबाद चौरहा लखनों को विरांगना उदा देवी चौरहा के नाम से चाना गया वही मुंडेरा बाजा का नाम चौरि चौरा कर दिया गिए, भीन माल में सीम योगी ने गहा कि अजुद्ध्या में जो राम मंदिर बन रहा है, वो दरसल राष्ट मंदिर है। इस मौके पर सीम योगी ने हिंडूों को चाथ विरादरी में बाटने वालों को भी रह दिखाई उन्होंने फीन माल में 1400 साल पुराने नील कंट महादेव मंदिर के जिनोधार और मुर्ती प्रांट प्रतिष्ठा कारिक्रम में आए लोगों की एकता का सिक्र किया और कहा कि सभी हिंडूों को अपने दैनिक जिवन में एकता के इसी भाव को अपनाना चाहिए आप जिस प्रकार की एकता इस धार्मिक आयोजन में देखनेों को मिल लए है कोई जाती नहीं, कोई मत का भेद नहीं, कोई मज़ब का भेद नहीं बायोबेनों, हम सब को अपने दैनिक जिवन में भी इस भाव को निकार करना होगा देश में मोदी और यूपी में योगी, जिनके एक कारिकाल में राम मंदिर का श्रा न्यास हुआ और इसी कारिकाल में मंदिर का उध़ाटन भी हुग जस राम मंदिर आंदोलन को बीजेपी ने अपना राजनितिक समर्थल दिया और जो राम मंदिर आंदोलन राजनितिकी द्गुल बन गया अब सीएम योगी के बयान से देश के लिए नया एजेंडा तैह होता दिख रहा है चीम न्यूज नेशन और बड़ी खबर है सनातन पर सियासी संग्राम लगतार जारी है खिलेश जादोने बीजेपी पर निशाना सादा का बीजेपी हम सब को शूद्र मानती है बड़ी और एहम खबर है एसपिया धेख्श अकिरेश जादोने बड़ा बयान दिया का आप बीजेपी के लोग हम सब को शूद्र मानते हैं अकिलेश ने भी का कि अब मुझे समझ आया कि सीम हाउस को क्यों गंगाजल से दुलवाया गया था बड़ी और एहम खबर विकाज स्वामे पिसाद जातिगत जन्गर्णा के मुद्धे पर आगे बढ़ें को शूद्र दलित को शूद्र मानते हैं बीजेपी के लोग हम सब को शूद्र मानते हैं उनको ये तकलीफ हैं कि हम उनके धार्मिक इस्थान पे क्यों जा रहे हैं गुरू संत लोगों से आशिवार लेने के लिए भाजबी आई यहोंने बेजा और कोई परसाज़न का पुलिस का अधिकाली नहीं था और जितनी पुलिस परसाज़न थी सब रात में अटा दी याद रखे बीजेपी के लोग समय बदलता है समय बदलेगा तो उन्हें भी पता लग जाएगा कि इसी तरह की वेवस्ता उनके लिए होती है स्वामी परसाज मौरे जी को मैंने कहा है कि जाती जंगरना के आंदोरन में आगे बढ़ें और सीधे आपको तस्विर दिखाते हैं तर प्रदेश की कैबिनेट बैठेक चल रही है मुक्यमंत्य योगिया ताथ के धष्टा में कई एहम परस्ताओ आज मनजूर किया जा सकते हैं कैबिनेट की बैठेक में योगिया ताथ केश्व परसाद मौरेस और प्रदाफ चाही बैठेक में मौजूद हैं प्रजेश पाठक और साथी वितमंत्री सुरेश खना मौजूद हैं बीबी रानी मौरे कैबिनेट मिनिस्टर्स की मौजूदगी में कैबिनेट की बैठेक है चल रही है और एहम बैठेक इस वज़े से क्रिशी और चीनी उद्द्यूग से जुड़े कई प्रस्ताओ मनजूर किया जा सकते हैं इसकी संभावना जाहर की गई है लकनाओ में योगी कैबिनेट की बैठेक चल रही है और कई एहम प्रस्ताओ इन्वेस्टर्स समिट से जुड़े भी कुछ प्रस्ताओ इस कैबिनेट बैठेक में मनजूर किया जाएंगी नीजी एमस मीज को भी मदद दी जा सकती है बड़ी और एहम खबर तस्विरे भी आप देख रहे हैं योगी कैबिनेट की बैठेकी सीम योगी की अधरिश्टाम बैठेक और उसके लावा बी जे पी भी लगतार फीड़एक ले रही है खबर लगतार जा रही हैं बढ़े रहे हैं न्यूस स्टेट के साथ